हेलो दोस्तों welcome back to my channel और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ zivame haul. zivame जो अगर आप लोगों को नहीं पता है तो एक ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट है, जैसे कि मिंत्रा है, अमेजॉन है, इसी तरह से एक ई कॉमर्स वेबसाइट है जहाँ पे आपको वुमेन्स के लिए जैसे इनरवेयर्स हो गए या डेली स्लीपवेयर हुए वो सब मिल जाते हैं, बहुत ही अच्छे रेंज में मिल जाते हैं। आपने ऑलरेडी यूट्यूब में देखा होगा बहुत सारे जो क्रिएटर्स है उनके साथ वो कोलैबोरेट भी करते हैं, बट ये जो वीडियो है ये स्पॉन्सर नहीं है, ये मैंने खुद के पैसे से ख़रीदा है और फिर मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ शेयर करूं कि किस तरह के कपड़े मैंने लिए हैं। ऑफर्स काफ़ी चलते रहते हैं तो मैंने इसमें around seven to eight pieces ख़रीदा है और उसकी MRP less than four thousand rupees है। मैंने इसमें जैसे केपरीज हो गए, टॉप हो गए और कॉम्बो सेट हो गए, ये सब मिला के मैंने लिया हुआ है और साथ में दो स्पोर्ट्स bra भी मैंने लिया है। सो मैं अभी आपको दिखाऊंगी क्या क्या मैंने लिया है। उससे पहले अगर आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर दे और बेल आइकन दबा दे ताकि आने वाली जितनी वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलो जल्दी से हॉल स्टार्ट करते हैं। इसमें ट्राई ऑन पार्ट भी रहेगा, मैं पहन के भी दिखाऊंगी किस तरह से ये लगेगा। सो जो साइजेस है वो लार्ज से लेके एक्सेल के बीच में है। तो चलो जल्दी से आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हैं इस तरह के पैकेट में मुझे रिसीव हुआ है। ऑलमोस्ट सारे प्रोडक्ट आ गए हैं इसके अंदर। तो मैं एक एक करके आपको दिखाती हूँ पहले, उसके बाद फिर मैं ट्राई करके भी दिखा दूंगी कैसा एक एक पीस है। सो स्टार्ट करते हैं। जो पहला पीस मैंने लिया है, सो, पहला पीस है ये एक केपरी और इसका जो कलर है ये हल्का सा आप बोल सकते हो ब्लू वाले में होता है, टर्कोइश ब्लू उस तरह का है। zivame के कपड़ों की क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, बट अगर आप रेगुलर यूज़ कर रहे हो तो मुश्किल से ये छः महीना ही चलेगा, उसके बाद ये बहुत पुराना लगता है, तो वो एक चीज़ है। बट स्टार्टिंग में जो फैब्रिक की क्वालिटी होती है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। आप देख सकते हैं ये पहला है, इसमें जो प्रिंट भी बने हुए काफ़ी अच्छे हैं और इसकी एमआरपी थ्री हंड्रेड अराउंड कुछ थी। और इस तरह का ये पैंट है, तो ये सिंपल सा पैंट है, आपको दिखेगा केपरी पैंट। मैं ट्राई करके आपको दिखाती हूँ किस तरह से ये दिखने वाला है। तो इसके साथ मैंने पेयर करने के लिए एक टॉप भी लिया हुआ है। तो इसके साथ मैंने एक ग्रीन कलर का टॉप सोचा है पेयर करने का, तो ये ये है और इसकी भी छूने से जो क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है। मैं अभी ट्राई ऑन हॉल में आपको दिखाती हूँ किस तरह से दिखेगा। I think इसका साइज़ मैंने थोड़ा बड़ा मंगा लिया है, बट you know थोड़ा लूज पहनने का मुझे आदत है, बेसिकली मैं घर में पहनने वाली हूँ। इस इसके बाद जो प्रोडक्ट है वो है एक स्पोर्ट्स bra. तो मैंने इस तरह का एक स्पोर्ट्स bra खरीदा है और इसकी जो एमआरपी है ये काफ़ी कम थी। ये डेली वेयर में जैसे आपको घर में पहनना है उसके लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो, या फिर आप जब एक्सरसाइज कर रहे हो तब भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। तो मैंने इसमें साइज़ जो लिया हुआ है वो है डबल एक्सेल लिया हुआ है मैंने, आ, क्योंकि मैंने साइज चार्ट देखा तो उसके हिसाब से I thought कि you know पहनने के लिए ये ज़्यादा कंफर्टेबल रहने वाला है, तो इसलिए मैंने एक साइज अपना अप किया हुआ है। सो, इसके बाद जो प्रोडक्ट है वो है एक पैजामा सेट। तो देख सकते हैं येलो कलर का ये सेट है। ये भी काफ़ी अच्छे प्राइस में मुझे मिल गया था। इसमें टॉप एंड बॉटम दोनों है। तो टॉप हो गया ये सिंपल शर्ट एंड then नीचे ये pyjama. So it's very good. अगर मैं टच करके भी आपको दिखाऊं तो कपड़े का फैब्रिक है ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है और इसीलिए मुझे पसंद है। सो सॉफ्टनेस जो होती है ना वो थोड़ी थोड़ी कम होने लगती है और कपड़ा जो होता है ना कलर जो होता है बहुत डल हो जाता है क्योंकि रिपीटेड वो वॉशिंग होती है इसकी वजह से। बाकी मुझे क्वालिटी और प्राइस के हिसाब से कोई भी दिक्कत नहीं है क्योंकि जिस प्राइस में मुझे ये मिल रहा है अगर मैं छः महीना या एक साल भी मैंने इसको आराम से पहन लिया है सो it's worth it. इसके बाद जो प्रोडक्ट है अगेन ये एक पैजामा और कुर्ता का जो सेट होता है वो है। इसका जो टॉप है ये थोड़ा सा लंबा है as compare to the other, but इसका कलर इतना ज़्यादा अच्छा है। I don't know screen पे कैसा दिख रहा होगा बट it's so good, बहुत ज़्यादा ब्राइट है। और इसमें वो जो एक होता है ना डॉग्स के प्रिंट वाले रहते हैं लेग्स वाले, वैसा कुछ बना हुआ है। मुझे बहुत ही ज़्यादा ये पसंद आया था जब मैंने इसे वेबसाइट में देखा था। टॉप जो है वो थोड़ा सा लंबा है as compare to normal, but मुझे लग रहा है कि नॉर्मल ही होगा क्योंकि मैं थोड़ा साइज बड़ा मंगा लेती हूँ तो I think same ही होना चाहिए। मैं इन सब का प्राइस जो है वो मैं आपको डाल दूंगी स्क्रीन में क्योंकि मुझे अभी याद नहीं है ये अच्छे। सो, इसके बाद एक और सेट मैंने लिया हुआ है। ये भी सिंपल उसी पैटर्न में है, थोड़ा लंबा लिया हुआ है क्योंकि ठंड आ रही है यहाँ पे। सो, ये है पूरा सेट, ये पैटर्न है इसका पैंट का and this is the pattern for the T shirt. So ये सिंपल जैसा टी शर्ट होता है वो है। I think थोड़ा मुझे बड़ा लग रहा है पर वो ट्राई करके देखते हैं। सो, साइजिंग में कभी कभी इशू हो जाता है, क्यों? क्योंकि डिफरेंट ब्रांड उनके अपने भी ब्रांड का कपड़ा है साथ में और भी कुछ कुछ ब्रांड्स के कपड़े हैं, तो कभी कभार क्या होता है ना साइजिंग में इशू हो जाता है। बट जनरली घर में पहनना रहता है तो मुझे लूज पहनना पसंद है, तो मैं मैक्सिमम टाइम रख लेती हूँ, कोई रिटर्न नहीं करती हूँ।
एंड then उसके बाद एक और है। सो, ये वाला जो है फैब्रिक ये मुझे थोड़ा सा ये नया उनका उनका एक्चुअली ये नया एक ब्रांड भी आया। सो ये केपरी सेट है। वो सब लॉन्ग वाले थे ये एक केपरी है। तो ये देख सकते हैं ये छोटा होगा साइज में। इसका यही है कि मुझे ऐसा लगा कि इसका पैजामा का कपड़ा ठीक है बट ये जो ब्लैक टॉप का कपड़ा है ये मुझे थोड़ा सा ठीक ठाक लग रहा है। धोने से I think वो वाइट वाइट हो जाता है ना, वैसा कुछ होने वाला है I think इसमें। बट ये रीजनेबल प्राइस में मिल गया था। अगर फिट अच्छा होगा I keep it but this is a brand which I am trying for the first time on Zivame. So so, यही था सारी चीज़ें जो मैंने zivame से इस साल लिया एंड I hope आप सबको पसंद आया होगा। एंड इसी तरह से अगर आपको और भी हॉल देखना है या कोई क्वेश्चन है आप कमेंट करके पूछ सकते हो। साथ में अगर वीडियो अच्छा भी लग रहा है वो भी आप कमेंट कर कर सकते हो नीचे। तो चलो आज की ये वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। अब मैं मिलती हूँ आप सबसे अगली वीडियो में। वीडियो खत्म करने से पहले अगर आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज SUBSCRIBE कर दो, बेल आइकन दबा, आने वाली जितनी वीडियोस है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलो अब मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। बाय।